नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तों आज हम आपको ऐसी चार चीजों के बारे में बताएंगे जिसका प्रियोग करके आपका कॉलेस्टोल कभी नहीं बढ़ेगा नहीं आपको नसों में गैस होगी नहीं नसों में ब्लोकेज होगी आप स्वस जीएंगे healthy जीएंगे दोस्तों आज हम जिन चीजों के बारे में बात कर रहे हैं वो आपको easily अपने घर पर ही मिल जाएंगी या फिर आसपास की market में easily मिल जाएंगी यह आपके घर में नहीं हैं दोस्तों इन चारों चीजों का प्रियोग करके आप अपने cholesterol को सही रख सकते ह हाट को सही रख सकते हैं और अपने जो toxins हैं आपके शरीर में अंदर उनको बहार निकाल सकते हैं आईए जानते हैं उन चार चीजों के बारे में और दोस्तों शरीर की ऐसी कोई बिमारी नहीं होगी जो ये control में नहीं कर सकती हैं चार चीजें दोस्तों चारों चीजों में स पहली चीज है आमला, आमला दोस्तों हमारे लिए काफी फाइदेमंद है, यदि आप हर दिन कच्छा आमला खाते हैं, तो इसके पीने से आपकी इमिनिटी मजबूत रहेगी, जूस पीने से दांत और मसूडे मजबूत रहेंगे, इसके अलावा सांसों की बद्बू को भी य आप आमले का सेवन करें, ब्लड शुकर को कंट्रोल करने में ये काफी फाइदेमंद है, डायवटीज के मरीजों के लिए आमला एक बहतरिन फल है, आप इसका यूज जुरूर करें, जीन लोगों का कोलेशोल बढ़ चुका है, इसका यूज करने से दोस्तों उनका कोलेश आपकों के लिए काफी फाइदेमंद है, बालो के लिए अच्छा कंडिशनर का काम करेंगा, आपके हाइट को स्ट्रोंग रखेगा, बालो को सफेद नहीं होने देगा समय से पहले, विटामिन ची की कमी नहीं होने देगा आपके शरीर में, गले की खराश में काफी और यदि आपको पत्री की समस्य है उसको भी ये ठीक कर देगा, खून की कमी को दूर करने में काफी helpful है, दूसरी दोसों ओश्दी है जो आपको ठीक रखेगी वो है लहसुन, लहसुन काफी फाइदे मन्द है, लहसुन को आप या तो कच्चा खा सकते हैं या भून कर भी इस ये दूर करता है, सर्दी खासी हो, आप इसका सेवन जरूर करें, आपकी सर्दी खासी दूर हो जाएगी, कॉलेस्टोल को ये काफी रिमूव कर देता है, बैड कॉलेस्टोल को, दोस्तों पाच्चन समंद्य आपको कोई भी समस्या है, पेट के रोग है, डाइबटीज है, उनको सही कर देगा, दोस्तों आपने इसका सेवन करना है, सुभे खाली पेट, यदि आप इसका सेवन सुभे खाली पेट करते हैं, तो आपका जो बीपी है, वो कंट्रोल में रहेगा, और शरीर की अनेग बिमारियों को ये ठीक करेगा, और दोस्तों तीसरी चीज है, ले नेगर हमारे शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, शरीर की साफ सुभाई से लेकर लीवर, हार्ट जैसे भ्यंकर बिमारियों के लिए बहुत ही कारगर है, दोस्तों महिलाएं इसका सेवन करके अपना वजन कम कर सकती हैं, और महिलाएं ही नहीं, दोस्तों जैंड्स होते हैं वो भी इसका सेवन कर सकते हैं अपना वेट घटाने के लिए, वजन कम करने के लिए आपको आधा चम्मच सेव के सिरके को निम्बू के रस में मिलाकर सुभे सुभे इसका सेवन करें, तो आपका वजन घट जाएगा, यदि और बिमारियों में इसका प्रियोग कर रहे हैं तो आप इसका खाना खाने के बाद भी इसका प्रियोग कर सकते हैं, इसका या तो आप खाली पेट यूज कर सकते हैं, या खाना खाने के एक घंटे के बाद इसका सेवन कर सकते हैं, दोसो इसका सेवन आप सीधे ना करें, स्ट्रॉव अगरा की हैल्प से ही इसका सेवन करे क्योंकि जो विनेगर होता है हमारे दातों को वो नुकसान पहुचाता है तो आप इसका सेवन स्ट्रॉ के साथ करें दोस्तो चोथी चीज है क्योमिन, कोरियंडर और फैनल सीर यानि जीरा, धनिया और सौफ आपने दोस्तो अपने घर में इन सब चीजों को देखा ही होगा ये ऐसी चीजे हैं जो आपको काफी फायदा देते हैं आपके शिरीर की बिमारियों को सही करने के लिए वजन घटाने की जहां बात आती हैं तो आप इन तीनों चीजों का यूज कर सकते हैं या तो इसका काड़ा बना सकते हैं या फिर इन तीनों चीजों को रात को भिगो कर रख सकते हैं और सुभे इसका पानी छान कर पी सकते हैं डाजेशन के लिए काफी फायदे मंद है तीनों चीजें जीरा दोस्तों बरसाती मुसम में पाचन तंतर को सही बना कर रखता है तो आप जीरे का सेवन भी जरूर करें सौफ भी आपको प्रकिर्तिक चमक देती है आपकी स्कीन को चमका देती है तो तीनों जो ओशदिय हैं वो काफी फायदेमंद है हमारे श्रीर की बिमारियों को दूर करने के लिए आप इसका सेवन आफ्टर मील कर सकते हैं खाना खाने के बाद इसका सेवन कर सकते हैं एक घंटे के बाद तो आपने चारों चीजों का इस तरीके से सेवन करना है आपके शरीर की तमाम बिमारियां सही हो जाएंगी दोस्तों आवले का या तो आप पावडर ले सकते हैं या फिर जूस ले सकते हैं या फिर आप इसको कद्दुकस करके पानी में मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं यदि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं आवले का तो आपके शरीर को भरपूर फायदे मिलेंगे अब आपको बताते हैं कि चारों चीजें आपने किस तरीके से लेनी है और कब लेनी है दोसों आवला आप हर रोज खाएं यदि आपको कोई बिमारी नहीं है आप स्वस्थ हैं तब भी आप आवले का सेवन हर रोज करें क्योंकि आवला हमारे शरीर को स्वस्थ बना कर रखता है आवले का कोई नुकसान नहीं है आप पूरा साल भर इसका यूज कर सकते हैं हर रोज खाली पेट या फिर खाना खाने के बाद भी आप यूज कर सकते हैं लेकिन खाना खाने से पहले यानि खाली पेट यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आपको इसके भरपूर फायदे मिले वैसे तो दोस्तों आप आवले का किसी भी रूप में प्रियोग कर सकते हैं, आपको फायदे ही देगा आवला, यदि आप किसी और रूप में नहीं प्रियोग करना चाहते इसका, यानि आप पावडर ही लेंगे या जूस लेंगे तब आपने इसका खाली पेट सेवन करना है खाली पेट सेवन करने से आपके शिरीर की तमाम बिमारियां सही हो जाएंगी आवला तो आप हर रोज लें दूसरी ओश्दी है गार्लिक यानी लहसुन लहसुन को आप दोस्टों खाली पेट लें सुबे इसको भी दोस्तों आप हर रोज ले सकते हैं आवला और गार्लिक दोनों को ले सकते हैं जैसे कि आप पहले आवला पानी पिए और उसके आधे घंटे के बाद आप गार्लिक लें लहसुन लें लहसुन आप कच्ची भी ले सकते हैं या फिर भून कर भी इसका सेवन कर सकते हैं तो हर रोज आपने आवला और गार्लिक ले सकते हैं या फिर पहले भी ले सकते हैं और लैमन और विनेगर का जो हमने जूस बनाया है वो आप दोनों तरीकों से ले सकते हैं खाली पेट भी और खाना खाने के बाद भी तो इस तरीके से दोस्तों आपने इनका सेवन करना है लैमन और विनेगर जो वाटर है वो भी हफते में आप तीन बार सेवन करें दोस्तों आप इन चारों चीजों का यूज करके शुरीर के अनेक बिमारियों को सही कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर क करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्कों